देश भर में बसंद PNCM का तेहार बड़ी दुम धाम से मनाया जाता है इस दिन विशेश रूप से मा सरसवती की पूजा की जाती है मा सरसवती को वुद्या, बुध्धि, ग्यान, संगीत और कला की देवी माना जाता है माना जाता है कि बसंद पंचमी के दिन मा सरस्वती प्रकट हुई थी इसलिए इस दिन उनकी पूजा की जाती है वहीं इस दिन मा सरस्वती को प्रसंद करने के लिए उनकी इन तीन प्रिये चीजों का भोग लगाया जाता है पौरानी कताओं के अनुसार पसंद पंचमी के दिन ही ब्रहमा के मुँ से मासरस्वती प्रकट हुई थी इसलिए इस दिन विशेश रूप से इनकी पूजा की जाती है इस साल पसंद पंचमी कपर्व बुद्धवार 24 फरवरी को मनाया जाएगा इसके साथ ही मासरस्वती को प्रसंद करने के लिए आप बेसन के लड़ू का भूग लगा सकते हैं इसके साथ ही रबडी और केसर की खीर का भूग लगाना शुब माना जाता है मासरस्वती को इन तीनों चीजों का भूग लगाने से करियर में उन्नती प्राप्त होती है और मासरस्वती का आशरवाद बना रहता है जो भी व्यक्ति बसंद पंचमी के दिन बेसन के लड़ू का भूग लगाता है मासरस्वती के साथ ही भगवान विश्णू भी प्रसंद होते हैं इसके साथ ही उसके करियर में सफलता प्राप्त होती है वहीं केसर और चावलमा लक्षमी का प्रतीक माना जाते हैं इसलिए पसंद पंचमी के दिन मासरस्वती को केसर की खीर चड़ाना भी शुब माना जाता है। इसके साथ ही रबडी भी मासरस्वती को पसंद पंचमी के दिन चड़ाई जाती है। वंदेत आम्पर्मे स्वरीन भगवती भुद्धिर प्रदाम सारधाम आप सभी लोगों को बसंद पंचमी की बहुत बहुत सुबनाईर आप लोगों को घ्याद है कि बसंद पंचमी मात Reddit का बहुत ही विसेष्य द्योहार है। और बसंत पंचमी माग मास के सुखल पक्ष की पंचमी को मनाया जाता है इसे बसंत पंचमी के नाम से जाना जाता है बसंत पंचमी के दिन जो भी लोग मास सरस्वती की पूजा अचना करते उन्हें विसेश कैरियर में विद्या बुद्धी में विसेश फल मिलता है इस दिन म माता सरस्वती की पूजा जो लोग बेशन का लड्डू का भोग लगाएंगे, पेसर की खीर का भोग लगाएंगे और रबडी का भोग लगाएंगे, उनके जीवन में हमेशा ही अच्छी बुद्धी उनको प्राप्त होगी, माता सरस्वती की बुसेश की पबनी रहेगी और केरियर में बहुत ही अच्छा लाब हो गए बलो सरसुकी माता कीज़ है उत्राखंड रिशिकेस से ईशा बिरोरिया लोकल 18 के लिए